हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर रामदेव लमोरिया एक Homeopathy कंसल्टेंट हूं और आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Paras Homeopathy जोधपुर राजस्थान में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे नाक से संबंधित एक समस्या के बारे में। वो समस्या नाक के अंदर मांस का बढ़ना, जिसको हम मेडिकल टर्म में बोलते हैं नेज़ल पॉलीप्स। दोस्तों, नेज़ल पॉलीप्स को हम कैसे पहचान पाएंगे, यानी ऐसे क्या लक्षण आपको दिखाई देंगे कि आप कह पाएंगे आपके नाक में मांस बढ़ा हुआ है। साथ में हम बात करेंगे उसके कारणों की, किन कारणों की वजह से नाक में मांस बढ़ने लग जाता है। इस नाक में बढ़े हुए मांस को हम कैसे पता कर पाएंगे, ऐसी कौन सी जांचें आपकी हेल्प करेगी। साथ में हम ट्रीटमेंट के बारे में बात करेंगे कि कुछ homeopathic medicine जो आपकी बिना सर्जरी, बिना किसी ऑपरेशन के इस बढ़े हुए मांस को ठीक कर सकती है। और कुछ एडवांस मेडिसिन के सिम्टम्स के बारे में भी बात करेंगे कि इन सिम्टम्स को आप मैच करके इन मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको हमारे से परामर्श करना है तो कैसे परामर्श ले सकते हैं, ये तमाम जानकारियाँ इस वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे, तो इस वीडियो के साथ आप जरूर बने रहिएगा। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। काफ़ी लोगों में अंदर ये समस्या देखी जाती है, उनके नाक के अंदर मांस बढ़ने लग जाता है। वो नाक के में मांस आपकी एक साइड में हो सकता है या दोनों साइड में हो सकता है, लेकिन जब नाक में मांस बढ़ने लग जाता है तो आपको सबसे पहली दिक्कत होती है, नाक आपका बंद होने लग जाता है। नाक से आपको सांस आना मुश्किल हो जाता है। कई बार आपको एक नाक से सांस आता है, कई बार दोनों नाक से आपका सांस आना बंद हो जाता है, या कई बार ऐसी कंडीशन बनती है कि एक नाक से सांस आता है, जिस साइड में लेटते हैं उस साइड से आपकी बंद हो जाती है, दूसरी साइड से आपको नाक में सांस आने लग जाता है। नाक में बंद होने के साथ साथ दूसरी चीज़ होती है, आपको नाक से डिस्चार्ज स्टार्ट हो जाता है, नाक से बलगम आने लग जाता है। कई बार नाक के बाहरी हिस्से से बलगम आता है। कुछ कंडीशन के अंदर नाक के अंदर का एरिया ब्लॉक होने के कारण पीछे से आपका डिस्चार्ज स्टार्ट हो जाता है, जिसको पीएनडी बोलते हैं, पोस्ट नेजल ड्रिपिंग। उसकी वजह से बार बार आपके गले के अंदर कफ या बलगम जाने लग जाता है, तो आप बार बार आ, आ, ऐसी कंडीशन आपके साथ होती है। तो सबसे जो ज़्यादा केसेज ऐसे आते हैं जो पेस्ट पोस्ट नेजल ड्रिपिंग के हैं, जो शिकायत करते हैं कि हमारे गले में तकलीफ है, और जब हम पूरे सिम्टम्स जानते हैं तो पता चलता है आपकी नाक में मांस बढ़ा हुआ है। कुछ कंडीशन के अंदर काफ़ी लोगों को स्नीजिंग, छींके आना, बार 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 छींके आने लग जाती है। इसकी वजह से नाक में मांस बढ़ने की वजह से कई बार देखा ये जाता है कि जैसे नाक के सांस ले तो पाते हैं लेकिन अच्छी तरीके से नाक से छोड़ नहीं पाते हैं, उस वजह से उनको मुंह से सांस भी लेना पड़ता है। बार बार मुंह से सांस लेने की वजह से गले में प्रॉब्लम होने लग जाती है, स्नोरिंग की प्रॉब्लम होने लग जाती है, नाक से आवाज़ आने लग जाती है, रात को नींद नहीं आ पाती। ये ज़्यादा समस्या देखा जाती है बच्चों के अंदर। बच्चे रात को पूरे परेशान हो जाते हैं, पूरी रात सो नहीं पाते हैं क्योंकि नाक से उनको सांस नहीं आ पाता। जैसे नाक से सांस नहीं आता, मुंह खोल के सांस लेने लग जाते हैं। मुंह से सांस लेने की वजह से टॉन्सिलाइटिस की प्रॉब्लम ज़्यादातर देखी जाती है बच्चों के अंदर। अब बात करते हैं दोस्तों, ये समस्या आपके साथ है, नाक में मांस बढ़ा हुआ है, नाक बार बार आपका बंद हो रहा है, बार बार छींकें आ रही है, या फिर नाक में जो रूट्स होती है उसके अंदर भारीपन लगता है, सरदर्द की शिकायत होने लग जाती है, चिड़चिड़ापन आ जाता है, गुस्सा आने लग जाता है, क्योंकि आपका रूटीन जो लाइफ होता है वो इफेक्ट होने लग जाता है।
यानी ये जो प्रॉब्लम्स होती हैं तो आपको हो सकता है दोस्तों नेज़ल पॉलिप्स या नाक में मांस बढ़ने की समस्या हो। अब नेक्स्ट बात करते हैं कि ये जो समस्या होती है आपके अंदर क्यों डेवलप होती है, क्यों पैदा होती है। तो इसका एग्जैक्ट कॉज तो नोन नहीं माना गया है, लेकिन काफ़ी लोगों में देखा यह जाता है कि जिन लोगों को बार बार आपकी नाक की जो अंदर की मेम्ब्रेन होती है, जो हमारे को बैक्टीरियल इन्फेक्शन से बचाती है, उसके अंदर किसी भी तरीके का कोई इन्फेक्शन होने की वजह से, वायरल हो चाहे बैक्टीरियल हो, उसकी वजह से बार बार झिल्ली में सूजन आती है, तो वो इरिटेट होकर बार बार उसका मांस का इरिटेशन की वजह से नाक के अंदर मांस बढ़ना स्टार्ट हो जाता है। या काफ़ी लोग जो बार बार एलर्जेंस के प्रति एक्सपोज होते हैं, बार बार उनके कॉन्टेक्ट में आते हैं या पोल्यूशन वाले एरिया में रहते हैं, तो उन लोगों को ये समस्या ज़्यादातर देखी जाती है। या जो जिन लोगों का काम होता है टेम्परेचर वेरिएशन के अंदर, जिन लोगों का बार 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 गर्मी के अंदर जाना, गर्मी से एसी में आना या ठंडे से गर्मी के अंदर जाना, ऐसी जिन लोगों के साथ कंडीशन होती है उनके अंदर भी ज़्यादातर देखा जाता है कि नेज़ल पॉलिप्स या नाक में मांस बढ़ने लग जाता है। या कुछ लोगों के अंदर हेरिडिटरी होता है, जिनके परिवार के अंदर ये चीज़ें चल रही होती है कि उनके पेरेंट्स के अंदर भी ये समस्या होती है तो उनको भी हो सकती है। अब बात करते हैं कि दोस्तों अगर आपको ये समस्या है तो सबसे पहले हम एंटी डॉक्टर के पास जाते हैं, वो आपको अलग अलग तरीके के ट्रीटमेंट देते हैं कि जैसे आपको स्नीजिंग हो रही है, नाक से पानी आ रहा है, जुकाम जैसी कंडीशन होती है तो उससे एंटी एलर्जिक दी जाती है, नेजल स्प्रे दिए जाते हैं और कई बार आपको इस कंडीशन के अंदर ऑपरेट के लिए एडवाइस किया जाता है। आप ऑपरेट नहीं करवाना चाहते हैं या आप ऑपरेट करवाने के बाद बार बार आपके साथ ये कंडीशन बन रही है तो आप homeopathic medicine की हेल्प ले सकते हैं, क्योंकि homeopathic medicine बिना किसी साइड इफेक्ट के, बिना बॉडी को कोई हार्म किए हुए आसानी से इस चीज़ को ट्रीट कर सकती है और कुछ ही समय बाद आपको आपके सिम्टम्स में भी रिलीफ देती है। और एक बार अगर प्रॉपर तरीके से नेज़ल पॉलिप्स की समस्या ठीक हो जाती है तो रिकरेंस की जो प्रॉब्लम होती है आपकी ख़त्म हो जाती है। तो जिन लोगों को जिन लोगों का ऑपरेट हो चुका है या बार बार ऑपरेट करवा चुके हैं या जो लोग अभी भी इस चीज़ से पीड़ित हैं, बार बार ट्रीटमेंट के बावजूद भी राहत नहीं मिल मिल पा रही है, तो हम आपको कुछ ऐसी एडवांस homeopathic medicine बताएंगे जो आपके अंदर अच्छा वर्क करती है, जो इसको आसानी से आपको छुटकारा दिला सकती है। दोस्तों इससे रिलेटेड प्रीवियस वीडियो हम, हमारा आ चुका है नेज़ल पॉलिप्स के अंदर, कुछ हम हमने मेडिसिन का उसके अंदर जिक्र किया है, वो है lemna minor, sang nitricum, calcarea carb, allium cepa cepa, teucrium marum. ये मेडिसिन उनके उस वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं, जिसका लिंक हम इसमें वीडियो में दे देंगे। लेकिन आज हम कुछ उससे भी एडवांस homeopathic medicine की चर्चा करने जा रहे हैं। वो homeopathic medicine है दोस्तों काली बाइक्रोमिकम। काली बाइक्रोमिकम के जो केस होते हैं वो रिकरेंस वाले होते हैं, वो बार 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 नेज़ल पॉलिप्स की समस्या से ग्रसित होते हैं। जैसे बच्चों के अंदर ठीक होती है वापस दिक्कत हो जाती है, ठीक होती है वापस दिक्कत होती है, या फिर जो लोग बार बार सर्जरी करवा चुके होते हैं उनके लिए बेस्ट मेडिसिन है काली बाइक्रोमिकम। काली बाइक्रोमिकम के जो सिम्टम्स होते हैं उनके अंदर नाक के अंदर भारीपन लगता है, नाक पूरी तरीके से ब्लॉक हो जाती है, नाक ब्लॉक होने के साथ या नेज़ल पॉलिप्स के साथ उन लोगों को साइनसाइटिस की प्रॉब्लम भी हो जाती है, यानी साइनस इन्फेक्टेड हो जाते हैं उनके, उनको बार बार नाक से डिस्चार्ज होने लग जाता है और डिस्चार्ज भी एक पर्टिकुलर टाइप का होता है। इसके अंदर थिक रोपी डिस्चार्ज होता है। जब आप डिस्चार्ज निकालते हो तो एक तार सा बनने लग जाता है। ऐसी कंडीशन दोस्तों है तो आप काली बाइक्रोमिकम का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसकी थर्टी पावर को पाँच पाँच बूंद आधा कप पानी में दिन में तीन बार इस्तेमाल किया जा सकता है। नेक्स्ट मेडिसिन है दोस्तों कैलकेरिया आयोड। जिन लोगों के डिस्चार्ज की बहुत ज़्यादा समस्या रहती है, नाक बंद है, स्नोरिंग हो रही है, आपके बार बार छींकें आ रही है, लेकिन आपका जो डिस्चार्ज है वो बहुत ज़्यादा मात्रा में आ रहा है, येलो कलर का डिस्चार्ज बार बार आ रहा है, तो आप उस कंडीशन के यूज़ कर सकते हैं calcarea iod. Calcarea iod thirty power को आप पाँच पाँच बूंद आधा कप पानी में दिन में तीन बार इस्तेमाल कर सकते हैं। नेक्स्ट मेडिसिन है दोस्तों फॉस्फोरस। अगर आपको बार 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 नेज़ल पॉलिप्स की समस्या है, बार बार आपकी नाक में इरिटेशन हो रहा है, स्नीजिंग हो रही है, खुजली आ रही है, डिस्चार्ज हो रहा है, बार बार इरिटेशन की वजह से कई बार आपके नाक से ब्लीडिंग होने लग जाती है, यानी हल्का सा टच करते ब्लीड करने लग जाता है, तब आपके साथ कंडीशन ये बनती है कि आपको जल्दी से जल्दी ऑपरेट कराएं, क्योंकि बार बार आपके नाक से खून आने लग जाता है तो आप डर जाते हैं। तो उस कंडीशन में यूज की जा सकती है फॉस्फोरस थर्टी पावर को। थर्टी पावर के अंदर आप पाँच पाँच बूंद आधा कप पानी में दिन में तीन बार ले सकते हैं। एक नेक्स्ट मेडिसिन आप और आपसे डिस्कस करूंगा थूजा ऑक्सीडेंटलिस। दोस्तों किसी भी आउटग्रोथ के अंदर, बॉडी के अंदर किसी भी तरीके के आउटग्रोथ के अंदर फर्स्ट लीडिंग मेडिसिन है थूजा ऑक्सीडेंटलिस। तो आप आउटग्रोथ आपकी हो रही है, नाक में मांस बढ़ा हुआ है, जो नॉर्मल से भी साइज के अंदर बढ़ा हुआ है, तो आप थूजा ऑक्सीडेंटलिस का इस्तेमाल कर सकते हैं। इस मेडिसिन को जनरली 200 पावर में पाँच पाँच बूंद सुबह शाम या दिन में तीन बार भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर दोस्तों आप भी इस समस्या से काफ़ी समय से पीड़ित हैं तो आप अपने नज़दीकी homeopathy डॉक्टर से प्रॉपर तरीके से गाइडेंस लेकर ट्रीटमेंट करवा सकते हैं। अगर आपको हमारे से परामर्श करना है तो दिए गए व्हाट्सएप नंबर के द्वारा अपॉइंटमेंट लेके कंसल्ट कर सकते हैं। दोस्तों अगर ये हमारी जानकारी आपको अच्छी लगती है तो इनको लाइक करना जरूर, जरूर कीजिएगा। अगर चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। दोस्तों मिलते हैं नई जानकारी और नई वीडियो के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।